So hey guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको बिना कुछ पढ़े गणित में पास होने का ट्रिक, ठीक है। आप अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हो बट आप गणित में पास ही नहीं बल्कि एक अच्छे मार्क्स ला सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको इस तीन ट्रिक को जानना पड़ेगा। अगर आप इन तीन ट्रिक को जान जाते हो हंड्रेड वन परसेंट ये मेरी गारंटी है कि टीचर आपको खुश होकर नंबर भी देगा और पूरे नंबर भी देगा। और आप इस वीडियो को देख लिए तो आप कभी जिंदगी में फेल नहीं हो, हो पाओगे, ठीक है। क्योंकि ये ट्रिक इतनी जेन्युइन ट्रिक है कि आज तक इस ट्रिक को जिस कमजोर बच्चे ने लगाया हंड्रेड वन परसेंट वो पास हो गया है, ठीक है। ये ट्रिक मैं आपको शेयर करने वाला हूं, तो आपको कुछ भी नहीं करना, वीडियो को लास्ट तक देखना है। मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि सब कुछ का ट्रिक। अगर आपको बोर्ड एग्जाम में कोई भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न बिना पढ़े, बिना कुछ पढ़े सही करने का तरीका क्या है, ठीक है। इसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी शामिल है, लॉन्ग टाइप के प्रश्न भी शामिल है और शॉर्ट टाइप के प्रश्न भी शामिल है, ठीक है। यानी कि आपको कुछ भी नहीं है पता, लेकिन हंड्रेड वन परसेंट आपको अगर बीस ऑब्जेक्टिव आते हैं आप में, तो आपको ये जो ट्रिक बताऊंगा इसमें से आपको पंद्रह नंबर का ऑब्जेक्टिव बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट होगा आपको, ठीक है। तो आपको कौन सी ट्रिक लगानी है, तो आइए शुरू करते हैं आज की धमाकेदार वीडियो को। आज के इस वीडियो में आपको सब कुछ लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, ठीक है। जो भी चीज होंगी सब लाइव प्रूफ होगा और पेपर में से बताऊंगा कि किस ट्रिक से आपको कैसे लिखना है। आपके बोर्ड एग्जाम के पेपर में अगर कोई भी क्वेश्चन का आंसर आपको, ठीक है, या कोई भी सवाल का आंसर आपको बिल्कुल नहीं आ रहा है तो क्या करना है, ठीक है। मैं इसके लिए आपको ट्रिक बताऊंगा कि आपको क्या करना है और वो ट्रिक जिसे देखकर टीचर हंड्रेड वन परसेंट नंबर देते हैं, ठीक है। देखो मैथ में क्या होता है कि स्टार्टिंग इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, उसकी जो स्टार्टिंग होती है वो काफी इंपॉर्टेंट होती है, यानी कि मैथ की स्टार्टिंग आपको कैसे करना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले जो मैथ होता है ना, मैथ में आपको स्टेप मार्किंग होता है, स्टेप मार्किंग होता है। और सबसे पहले मैथ की आपको कॉपी कैसे लिखना है ये मैं बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको ऑब्जेक्टिव का ट्रिक बता देता हूँ, ठीक है। आप उसको समझ जाएंगे, फिर इसके बाद इसको मैं आपको बताऊंगा कि ऑब्जेक्टिव को सही करने का कोई ट्रिक नहीं होता, इसमें तुक्का काम करता है, ठीक है। लेकिन आपको अगर कुछ भी नहीं पता है और उसके आंसर नहीं पता है, फिर भी आपको तुक्का कैसे लगाना ये मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है ए चार बार, बी छह बार, सी सात बार, डी तीन बार, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये है कि देखो सबसे ज्यादा अंक इसमें से कौन है, सात है, सबसे ज्यादा सात है, यानी कि आपके पूरे पेपर में जो सबसे ज्यादा सही आंसर होता है वो क्या होता है, सी सही होता है, ठीक है। इसके बाद क्या है, छह है, इसके बाद जो सबसे ज्यादा आंसर सही होता है वो छह होता है और इसके बाद ए है, ठीक है। ए मतलब कि चौथा, चार का मतलब चार, ए का मतलब पूरे पेपर में आपका जो ए वाला ऑप्शन होता है ये तीसरे नंबर पे है, ठीक है, तीसरे नंबर पे सही होता है। और चौथे नंबर पे आपका डी है, ठीक है, ये सबसे कम आप सही ऑप्शन मिलता है, ठीक है। तो ये वाला आपको अंत कहाँ पे लगाना है ये मैं बता दूंगा। तो सबसे ज्यादा आपको सी पे लगाना है, उसके बाद बी पे लगाना है, ठीक है, इसके बाद ए पे लगाना है और इसके बाद डी पे। लेकिन बी और सी को कहाँ लगाना है और ए और डी को कहाँ लगाना है, ठीक है। आपको शुरुआत जैसे ही करनी है, पेपर का शुरुआत जब होता है तो आपको बी वाला ऑप्शन करेक्ट करना है, ए वाला और बी वाला, ठीक है। ए और बी शुरुआत में सही होते हैं और जैसे आप मध्य में पहुंचे, जैसे आप में बीस बहुविकल्पी आ रहे हैं तो दस के बाद आप सी और डी को रंगना चालू कर दो, यानी सी और डी वाला ऑप्शन मारना स्टार्ट कर दो। जैसे मैं आपके हमारे पास एक पेपर है, इसमें दे रखा है कि एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंडों में दो की घात है, ठीक है। तो यहाँ पे चार है दो की घात, और भी एक पेपर है आपकी मैं दिखाता हूँ, इसमें सब कुछ बिल्कुल मिल रहा है पेपर में। ये देखिए हमारे पास एक पेपर है, ठीक है, जिसे यहाँ पे दूसरे का कौन सा सही हो रहा है, पहला सही हो रहा है ए, तो हमने बताया आपको ए और बी शुरुआत में मानना चाहिए। तीसरा का क्या सही हो रहा है, बी सही हो रहा है। फिर चौथा का क्या सही हो रहा है, बी सही हो रहा है। फिर पांचवा का क्या सही हो रहा है, बी सही हो रहा है। फिर छठे का क्या सही हो रहा है, ए सही हो रहा है, ठीक है। इसके बाद आप देखोगे तो यहाँ से आपका डी वाला भी स्टार्ट हो जाता है। अभी देखो यहाँ पे ए और ए भी चल रहा है, ठीक है। इसके बाद सी और डी आपका यहाँ से इसके बाद से स्टार्ट हो जाता है दस के बाद से। ये वाला ट्रिक लगाना, अगर ये ट्रिक आप लगाते हो, देखिए आपको क्या करना है, जितने भी बहुविकल्पी है, सबसे पहले तो आपको शुरुआत जैसे आपने पहले का ए मार दिया तो फिर आपको दूसरे में ए नहीं मारना है, ठीक है, इसमें बी मारना है। फिर अलग अलग चीजें हर में अलग अलग मारना है, ये नहीं कि आप दो तीन ठो में सी मारते चले गए मारते चले गए, नहीं, एक में ए मारे, एक में बी मारे, उसके बाद एक में सी मारे, एक में डी, आपको इस तरह से सही का निशान मारना, ठीक है। अगर ऐसे करते हो तो बीस में से आपका पंद्रह नंबर बिल्कुल पक्का ऑब्जेक्टिव हो जाएगा। इसके बाद मैथ में बात कर लेते हैं कि कोई भी क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आता, फिर भी आप नंबर लेकर आओगे, गारंटी मैं लेता हूं कि आपको नंबर मिलेंगे और आप फेल नहीं होगे, ठीक है। वो कौन सी ट्रिक आपको लगाना है मैं कॉपी में आपको लिख कर बताऊंगा। सबसे पहले आपकी जो कॉपी की शुरुआत करना है उसमें प्रश्नोत्तर संख्या डालने के बाद आपको प्रश्नानुसार लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है, प्रश्नानुसार, उसके बाद दिया है लिखना है, उसके बाद जो पेपर में मान दिया उसे चिन्ह सहित लिखना है, ठीक है। ये मैं आपको अपने कॉपी पे करके बताता हूँ कैसे आपको हल करना है। तो यहाँ पे हमारे पास एक पेपर है और इसमें क्वेश्चन दिया, वो उस क्वेश्चन को मैं आपको करके दिखाऊंगा। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है, ठीक है, पहले का क को हमें ट्रिक से सॉल्व करना और मुझे लगाने ये नहीं आता है, ठीक है। तो हमें कैसे लगाना है, सबसे पहले यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या क डाल, सॉरी एक का हम क करें तो एक का क डाल देंगे इस तरह से, ठीक है। डालने के बाद हमने सबसे पहले क्या दिखा, हमें सबसे पहले लिखना है प्रश्नानुसार, ठीक है, यानी प्रश्न
के अनुसार जो जो चीजें दिया है उसको लिख लेना। यहाँ पर लिख देंगे प्रश्नानुसार।
ये हो गया। अब इसके बाद एक कामा लगाना है, इसके बाद जस्ट नीचे आपको लिख, लिखना है दिया है, ठीक है। पेपर में जो भी मान दिया उसे चिन्ह के साथ लिखना है, ये ट्रिक है। तो यहाँ पे क्या दे रखा है कि ए बराबर x square plus five x plus eight है, ठीक है, ये चीजें दे रखा है। ए बराबर और बी की वैल्यू माइनस दो रखा है। ए का वैल्यू हमें क्या दे रखा है, ए बराबर x square plus five x plus eight, ठीक है, और बी की वैल्यू दे रखा है आपका माइनस दो। ये चीजें हमको दे रखा और पूछ रखा है कि आप ए प्लस बी को ज्ञात कीजिए, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको रचना भी बताऊंगा, यानी रचना वाले प्रश्न आ जाते हैं तो उनको कैसे सॉल्व करना है, तीन प्रश्न बताऊंगा टोटल, ठीक है। यहाँ पे ए की वैल्यू बी की वैल्यू हमने लिख दिया और हमें ज्ञात क्या करना है, यहाँ पे लिखना है ज्ञात करना है, इस तरह से ज्ञात करना है। लिखने के बाद क्या हमें ज्ञात करना है, ए प्लस बी का मान, ठीक है, ए प्लस बी का हमें मान ज्ञात करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिख देंगे हल। यहाँ पे क्या लिखना है हमें, हल लिखना है इस तरह से। हल के बाद इसे हम क्या करेंगे, इसको हम सिंपली लिख देंगे, ठीक है। ए की ए प्लस बी को हमें ज्ञात करना है इस तरह से। अब हमें क्या करना है, ए प्लस बी की वैल्यू को लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर चीजें इतना भी आप कर देते हो, मैथ का ये रूल होता है कि स्टेप मार्किंग होती है, यहाँ तक आपने कर दिया, ये क्वेश्चन अगर दो मार्क्स का है तो आपको हंड्रेड वन परसेंट एक मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। कितने मार्क्स मिलेंगे, एक मार्क्स आपके मिलते हैं, ठीक है। अगर आप मैथ में, मैथ में इस क्वेश्चन जो दिया है ना, इस क्वेश्चन को भी अगर आप लिख देते हो तो भी आपको आधा नंबर मिलता है, ये मैथ का रूल होता है, ठीक है। तो अगर आपको कुछ भी नहीं आता, आप यहाँ से लेकर यहाँ तक कर दिए तो भी आपको अगर ये दो नंबर का है ना तो आपको एक मार्क्स जरूर मिलेगा, हंड्रेड वन परसेंट मिलेगा, ठीक है। तो आपको इस तरह से अगर इसके आगे आता है तो आप आगे हल करो, अगर नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं, एक मार्क्स तो यहाँ पे आपको मिलना तय है, ठीक है। लेकिन आपको कोई भी प्रश्न बोर्ड एग्जाम में छोड़कर नहीं आना है। अगर प्रश्न दिया है तो प्रश्न को ही लिख दो, ठीक है। प्रश्न के भी आधे नंबर मिलते हैं बोर्ड एग्जाम में। और साथ ही साथ मैं आपको बोनस अंक की बात कर लेता हूं कि जैसे आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है तो उसकी जगह पे अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आता है ना तो उसको लिख दो। शुरुआत में तो एग्जामिनर उसे काट देंगे टीचर, बट देखेंगे कि अगर आप फेल हो रहे हो, अगर आप 18 नंबर पा रहे हो, 17 नंबर पा रहे हो, तो वो क्या करते हैं उसी में आपको 2 से 3 नंबर, 1-2 नंबर ऐड कर कर आपको पास कर देते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी कि कोई भी क्वेश्चन ना आए तो उसे छोड़ दो। ए प्लस बी अगर यहाँ पे सिंपल है, अगर ऐसी चीजें आती है तो आपको ए का मान रख सकते हो और बी का भी मान रख सकते हो, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे हम देख ले कि ये मान दे रखा है, ए की वैल्यू क्या है, x square plus five x प्लस एट और बी में प्लस लगाना, बी की वैल्यू माइनस दो दिया है तो यहाँ पे माइनस दो लगा देना, ठीक है। और यहाँ पे आपको लिख देना है चूंकि बी बराबर माइनस दो दिया है, और देखो बराबर लगाना इस तरह से, ठीक है, जैसे यहाँ पे बी बराबर माइनस दो, तो ये चीजें अगर यहाँ पे कुछ भी आप क्रियाकलाप करते हो तो इसको साइड में आपको लिखना है, ठीक है, ये चीजें आपको लिखना पड़ेगा। और इसके साथ ही साथ इस इतना अगर भी आपको हल आता है ना, ये इसके बाद स्टेप मार्किंग इस तरह से लगा दिया जाता है, ये हर एक प्रोसेस में चलता है, इतना तो आपको एक मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब लॉन्ग क्वेश्चन के ट्रिक देखते हैं, ठीक है। जैसे आपको लॉन्ग प्रश्न अगर हल करने के लिए नहीं आता तो आप ट्रिक कैसे हल करेंगे, ठीक है। अगर कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन आपको हल नहीं करने आता तो उसे एक ट्रिक से कैसे हल करना। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है जो कि आपके board exammain में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई आठ सेमी है और आधार की त्रिज्या पांच सेमी है, तो उनके आयतन की गणना कीजिए, ठीक है। ए यानी कि ए का मान आपको क्या करना है, यहाँ पे निकालना है, ठीक है। तो हमने बताया कि इसमें क्या करना है आपको, देखो सबसे पहले जो चीजें प्रश्न में दिया है उसको आप लिख दो। इसके बाद अगर रेखा चित्र है, इसमें किसकी रेखा हमको बनाने के लिए बोला है, शंकु की, तो आपको शंकु की जो भी थोड़ा मोड़ा टूटी फूटी शब्दों में आपको आता है बनाने, आपने कभी देखा है तो आप उस रेखा चित्र को बना दो। अगर उससे रिलेटेड कुछ भी डायग्राम होता है कि दो सेमी लंबा एक रेखा खंड खींचिए, उसको दो भागों में बांटिए, ठीक है, तो ऐसा भी अगर आता है ना तो आप थोड़ा बहुत करो, उसके बारे में रचना ना लिख पाओ तो मत लिखो, उसे हल ना कर पाओ तो हल मत करो, बट ये चीजें आपको करना जरूरी है, क्योंकि अगर इसमें अगर ये दो मार्क्स तीन मार्क्स का है ना तो इसमें आपको आधा एक मार्क्स जरूर मिलते हैं, हंड्रेड वन परसेंट एक मार्क्स या दो मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो देखो जैसे इसमें एक लंबवृत्तीय शंकु, अगर ये छह मार्क्स का क्वेश्चन आपके board exammain में पूछा है तो देखो इसमें एक दे रखा एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई आठ सेमी है, ठीक है। सपोज स्केल से आपको क्या करना है, एक लंबवृत्ति सबसे पहले तो आपको लिखना है जो जो चीजें मान दिया है, ठीक है। ऊंचाई यानी हेट दिया है शंकु की कितना, सबसे पहले हमको क्या लिखना है इसमें प्रश्नानुसार लिखना है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रश्नानुसार। इसके बाद हमें क्या लिखना है, कामा लगाना है, दिया है, जो वैल्यू पेपर में दिया उसको लिखना है, ठीक है। दिया क्या है, क्या है इसकी हेट यानी ऊंचाई दे रखा है और इसकी त्रिज्या आर की वैल्यू दे रखा है, और हमें पूछ क्या रखा है, आयतन ए की वैल्यू पूछ रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि दिया है ऊंचाई एच बराबर आठ सेमी, ये चीज आपको करनी, ठीक है। यहाँ पर भी आपको नंबर मिलते हैं आठ सेमी और त्रिज्या आर बराबर दे रखा है पांच सेमी, ठीक है। और हमें पूछ क्या रखा है, ए बराबर क्वेश्चन मार्क हमें ज्ञात करना है, ठीक है। इसे हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। इतना लिखने के बाद ही आपको हल लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, हल लिखना है। और ये चीज आपको नहीं आती तो हमने कहा इसको पेंसिल उठाइए अपना और यहाँ पे डायग्राम बनाना शुरू कर दीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे शंकु की त्रिज्या कितनी है, पांच सेमी, ठीक है। देखो यहाँ पे स्केलिंग मैं नहीं कर पाऊंगा इस समय, तो आपको एक त्रिज्या पांच सेमी का इस तरह से लेना है इसकी त्रिज्या, और त्रिज्या में क्या करना है आपको, इसकी ऊंचाई मान लो कितना है शंकु की, इस तरह से शंकु की ऊंचाई हम इसको मान लेते हैं कि आठ सेमी है, ठीक है। तो आपको इसको ऐसे कर देना है। तो ये आपका क्या हो गया, शंकु, और इसकी ऊंचाई जो है कितना दे रखा, आठ सेमी, ठीक है। तो यहाँ से आपको इस तरह से कर देना है। देखो इससे रिलेटेड आपको कुछ भी रेखा चित्र आता है ना तो ऐसे बना देना, और इसकी जो रेडियस है, रेडियस भी आप लिख सकते हो कि इसका रेडियस कितना है, पाँच सेमी, ठीक है, इसकी त्रिज्या। और इसके बारे में जो भी आप रचना वचना की ये थोड़ा मोड़ा लिख दो, ठीक है, तो भी आपको यहाँ पे नंबर मिलेंगे। अगर ये आपका छह मार्क्स का आता है तो आप इतना किए इतना किए ना, तब भी आपको दो से ढाई नंबर इसमें इजीली मिल जाएंगे बिना कुछ किए, ठीक है। केवल मान आपने लिखा, त्रिज्या लिखना है और हमें ज्ञात करना, ऐसा चित्र आपको बनाकर आ जाना है, ठीक है। शंकु उंकु के चित्र एक आध दो ठो देख लेना बढ़िया से, वृत्त, आयतन, और हमें क्या फाइंड करना है, अगर सूत्र फार्मूला पता है तो उसको भी लिख दो थोड़ा बहुत, ठीक है। इससे रिलेटेड सूत्र फार्मूला पता है तो उसे लिख दो। अगर इतना आप करके रहते हो तो भी आपको नंबर हंड्रेड वन परसेंट मिलेंगे, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल देख लेता हूँ। बस आपके बोर्ड एग्जाम में कुछ इस तरह के प्रश्न आ जाते हैं, जैसे यहाँ पे पांच सेमी लंबा एक रेखाखंड खींचिए और इसे तीन संबंधित दो अनुपात में विभाजित कीजिए तथा रचना भी लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो जो चीजें दिया ना, सबसे पहले उसको तो आपको लिखना है, ठीक है। लिखने के बाद आपको क्या करना है, मान लो ये हमने पंद्रह सेंटीमीटर एक लंबा क्या खींच लिया, रेखाखंड खींच लिया, ये बोला हमसे इसकी लेंथ कितनी है, पंद्रह सेमी, ठीक है। ये चीजें आपको इस तरह से बोर्ड एग्जाम में दिखा देना है। और इसके बाद करा इसे तीन संबंधित दो में विभाजित कीजिए, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि तीन संबंधित दो को जोड़ देना पड़ता है और जोड़ने के बाद इस तरह से आपको प्रकार से एक दूरी लेकर यहाँ पे इस तरह से चाप लगा लगा कर काट देना होता है, ठीक है। इस रेखाखंड को इस तरह से काटना पड़ता है, इसके बाद इस स्क्वायर से इसको ऐसे मिलाना पड़ता है, ठीक है। तो अगर ये चीजें नहीं जानते हो ना तो, तो भी एक लाइन तो आप जान रहे हो कि पंद्रह सेंटीमीटर का रेखाखंड हमें खींचने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो ये भी चीजें जानते हो तो आप एक रेखा खींच दीजिए और जो जो मान दिया उसको लिख दीजिए, तो भी आपको एक से दो नंबर यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये ट्रिक आपको बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड वन परसेंट लगाओगे तो कभी फेल नहीं हो सकते, ठीक है। कोई क्वेश्चन नहीं आता उसकी जगह पे जो भी क्वेश्चन आपको सवाल आता उसी को लिख कर चले आइए, ठीक है। इस सिचुएशन में पास कब होते हो, जब आप देखते हो कि टीचर देखता है कि तीन नंबर से फेल हो रहा है बच्चा, तो उसी पर नंबर देकर आपको क्या कर देता है, तेईस नंबर देकर तैंतीस नंबर देकर पास कर देता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।